लास्ट हमने इस क्वेश्चन को किया था जिष्णु एंड विष्णु को, and in this question we finally so called did all the entries, correct? चलिए तो आज इसका आपको लेजर प्रिपरेशन सिखाएँगे with certain more questions and treatments. Ready everybody? चलो तो सबसे पहली जर्नल एंट्री आपने की थी रियलाइजेशन में असेट्स को ट्रांसफर करने की। The entry was realisation account debit to many assets. So एक एक करके आप मेरे को असेट बताएँगे और हम लिखते जाएँगे। सबसे पहली असेट कौन सी थी? यस, असेट तो आपके पास होगी क्वेश्चन में कि नहीं है? चलिए लिखना स्टार्ट करिए। To premises value 40,000, very good. Then children to furniture account it is 10,000. Then to stock how much? कितना? 40,000. Then to debtors how much? Then to bills receivable account how much? और अगर डेटर्स में प्रोविजन होगा चिल्ड्रन तो आप क्रेडिट साइड पे लिखेंगे बाय पीएफडीडी। लेस करके नेट वैल्यू मत ट्रांसफर करिएगा, मार्क्स कट जाएँगे। ओके, बिकॉज अगर आप लेस करके ट्रांसफर करते हैं it means you are declaring it as assured loss. Assured loss तो वो गलत है। और कोई transfer children? Next, what is the entry for transfer of liabilities? Creditors account debit, bills payable account debit to realisation. तो we'll write by creditors account how much and by bills payable 10,000, correct? तो आई होप सो सबको समझ में आ गया how do we transfer asset and liability. इतना काम झटपट कर लीजिए।
आ रहा था।
तो अगली एंट्री थी असेट सेल की। What was the entry children? Bank account debit to realisation. अब यहाँ पे कुछ खास बताना था इसलिए मैंने आपको बोला, else if it would have been very easy और मार्क्स ना कटते तो शायद मैं एफर्ट आपके साथ ना करता आज। तो एंट्री है bank account debit to realisation, तो आप लिखेंगे व्हाट चिल्ड्रन? By bank. अब यहाँ सीधे 125 नहीं लिखना है, इस पे मार्क्स कट जाएँगे आपके। आई रिपीट चिल्ड्रन, इस पे मार्क्स कट जाएँगे। तो आप डैश लगा के जो जो असेट आपने बेची एक एक करके सबको लिखिए। सबसे पहले कौन सी असेट बेची थी? Premises. At what price did we sell this? How much? 35. Then what did we sell? Furniture. Amount children? 5,000. Then 30,000. And thereafter debtor 70. 55, sorry.
तो अगर आप ये काम नहीं करेंगे तो बहुत हाई चांसेस है मार्क्स कटने के लिए, क्योंकि काफी बार बोर्ड इस पे जो मार्किंग स्कीम देता है कहता है हाफ ऑफ नंबर सब पे दे दो। हाँ, बट अगर क्वेश्चन तीन मार्क्स का आएगा रियलाइजेशन अकाउंट बनाने का आ सकता है, तो आपको फिर सब पे हाफ हाफ नहीं मिलेंगे, चारों मिला के हाफ मिलेंगे। ओके, और अगर आपने एक ही वैल्यू एक लाख पच्चीस हजार एक साथ लिख दी और मार्क्स सब पे अलग अलग है, don't expect कि आपको मार्क्स मिलेगा, वहाँ फिर आपके मार्क्स लूज हो जाएँगे। तो presentation is equally important than intelligence. तो फोर्टी और थर्टी सेवेंटी, ये कितना हो गया चलो वन ट्वेंटी फाइव। समझ में आ गया? देयर आफ्टर ट्रांजैक्शन था, Vishnu took over bill receivable, we did the entry children, Vishnu's capital to realization. So entry would be what? By Vishnu's capital account, bracket में जरूर लिखिएगा बिल रिसीवेबल या जो भी एसेट लिया, at what price children? Eight thousand. Then इसने एक लाइबिलिटी भी टेक ओवर की है, जिष्णु ने टेक ओवर की है, sorry. Entry is realization account debit to Jishnu's capital. तो you can write to Jishnu's capital. What's the value children? Twenty seven thousand. समझ गए? और उसके बाद बिल्स पेबल को पूरा पेमेंट कर दिया गया। Entry was realization account debit to bank. So we'll write to bank account ten thousand and expenses के लिए भी आप लिखेंगे to bank account ten thousand. Within brackets do mention bills payable, creditors and expense. Expense कितना था यहाँ पे? One thousand. Now because आपको जर्नल एंट्री ऑलरेडी आती है लॉस की, because आप लिख चुके हैं तो आप देख के पुट तो कर ही सकते हैं, बट प्लीज ये काम मत करिए अभी, because in the examination कोई भी बोर्ड एग्जाम हो आपको क्वेश्चन या तो जर्नल का पूछा जाएगा सिर्फ, या तो सिर्फ आपको लेजर पूछे जाएँगे रियलाइजेशन कैपिटल अकाउंट, या बहुत बड़ा हुआ तो हो सकता है सिर्फ रियलाइजेशन ही पूछ के चुप बैठ जाए। ठीक है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको डेबिट और क्रेडिट का डिफरेंस निकालना पड़ेगा, तब आपके पास एंट्रीज नहीं होंगी। तो हम प्रॉफिट लॉस निकालने से पहले एक चीज आपको और बताते हैं जिससे आप डायरेक्ट रियलाइजेशन आज बनाना सीख जाएँगे बिना एंट्री के। कैसे सीखेंगे सर? बड़ा आसान है। चारों खाने चित कहावत सुनिए बच्चों, चारों खाने चित कहावत सुनी है? चलिए ध्यान दीजिएगा इस बात को। How many sections have I divided the content into children? चलिए अर्जुन, बहुत कम है लोग, ज्यादातर लोग नॉर्मल ही हैं। चार सेक्शंस में सबसे पहले आप ट्रांसफर क्या करेंगे चिल्ड्रन? आप समझ में आया बैलेंस शीट का मैंने आपको एनालिसिस इंटरप्रिटेशन क्यों सिखाया था? There after क्या करेंगे आप transfer children? Liability. Thereafter debit side में आप लाइबिलिटीज को सेटल करेंगे और क्रेडिट साइड में बच्चों आप असेट्स को रियलाइज करेंगे। असेट को रियलाइज दो तरह से करेंगे, ईदर वील सेल देम और पार्टनर इसे टेक ओवर करेगा। आप ब्रैकेट में लिख सकते हैं बिल रिसीवेबल टेकन ओवर। और लाइबिलिटी के केस में भी either partner will take over, slang English है इसलिए अज्यूम्ड वर्ड यूज करते हैं, और दे विल बी पेड। ये चार बातें सबको समझ में आ गई। तो बस चार बातें याद रखिएगा। डेबिट साइड में transfer of assets and settlement of liability, I repeat, transfer of asset and settlement of T A L S. What did I say? T A L S. और क्रेडिट साइड में क्या था? Transfer of liability and realisation of asset. खोपड़े में बात गई। टाल्स एंड क्लार, टाल्स एंड क्लार, ये दो भाई हुआ करते थे। सो डेबिट में असेट का ट्रांसफर, लाइबिलिटी का सेटलमेंट, क्रेडिट में लाइबिलिटी का ट्रांसफर एंड असेट का रियलाइजेशन। बस इन चार बातों पे पूरे फाउंडेशन रियलाइजेशन के आ जाते हैं। डेबिट ज्यादा है तो इट इज लॉस, क्रेडिट ज्यादा है तो इट इज प्रॉफिट, डेबिट कम है तो इट इज प्रॉफिट, क्रेडिट कम है तो इट इज लॉस। बातें समझ में आ गई? चलिए बताइए बच्चों, आपका लॉस आ रहा था प्रॉफिट आ रहा था? लॉस, तो आप लिखेंगे to Jishnu's capital account, to loss आ रहा था प्रॉफिट था? लॉस था, sorry sorry sorry, I wrote it on the wrong side, मेरे को लगा प्रॉफिट था। By Jishnu's capital account and children by Vishnu's capital account. It was 15 and 10. Bracket में मेंशन कर दीजिएगा लॉस, नहीं मेंशन करेंगे तो मार्क्स कट जाएँगे। जिष्णु का शेयर चिल्ड्रन कितना है? Three by five, two by five, three by five, two by five, three by five, तो it is 15,000 and for Vishnu it is 10,000। समझ में आ गई बात? चलिए be quick to this, total कर लेते हैं इसके बाद। What was the total coming? One lakh ninety eight thousand, one lakh ninety eight thousand. Be quick children, be quick. बस चार बातों को सब लोगों को ध्यान रखना है, फिर से एक बार बोल रहा हूं। Transfer of assets, transfer of liability, followed by assets realised and liabilities settled. तो T A L S, T A L S, then T L A R, बस इसके बेसिस पे पूरा रियलाइजेशन बन जाएगा, पक्का। चलिए So next children we'll be preparing what is called as capital account. इसमें भी एक ब्रह्मास्त्र आपको देता हूं, दो चीजें क्वेश्चन से पिक करनी है। I repeat children, two things will be picked from the question. Sir कौन सी दो चीजें? सबसे पहले बच्चों opening balance of capital and accumulated gains और लॉसेस। I repeat, दो चीजें क्वेश्चन से पिक करनी है, opening balance and accumulated gains and losses. Sir किसका ओपनिंग बैलेंस? दो चीजों का, कैपिटल का और करंट अकाउंट का। I repeat children, capital का और करंट, तो टोटल बोल सकते हैं तीन चीजें, कैपिटल का बैलेंस, करंट का balance, accumulated gains and losses. ये बैलेंस शीट से उठा लीजिए। और सर बाकी, बाकी अल्टी पल्टी कॉन्सेप्ट। What अल्टी पल्टी? Sir what is this अल्टी पल्टी? वेरी सिंपल, वेरी सिंपल, एकदम आसान है। रियलाइजेशन में अगर टू जिष्णु लिखा है बच्चों, तो जिष्णु में क्या लिखेंगे? Very good. In realisation if we have written by Vishnu, तो विष्णु में क्या लिखेंगे? Very good. और अगर आपने रियलाइजेशन में बाय विष्णु, बाय जिष्णु लिखा है चिल्ड्रन, तो जिष्णु और विष्णु में क्या लिखेंगे? Is it a very great rocket science to understand बच्चों? समझ में आ गया? चलिए, do tell me, by balance brought down, what was capital of Jishnu and Vishnu? 60,000. Very good. इतना समझ में आ गया? Check out in the question, do we have on the asset side any accumulated loss? नहीं है। Any accumulated gain on the liability side? What children? Reserve. So we'll be putting what? By reserve. Value children? 6-4 है कि 4-6 है? 6-4, करेक्ट। अब बाकी क्या करना है? बाकी तो अकल का इस्तेमाल। सर क्यों बता रहे हैं ट्रिक? मैंने बताया ना, एग्जाम या तो आपसे जर्नल पूछेगा और या तो आपसे लेजर। तो आप कैपिटल अकाउंट बनाने के लिए क्या टाइम वेस्ट करेंगे जर्नल एंट्री बनाने का? तीन चीजें क्वेश्चन से उठाइए, opening balance of capital, current and accumulated gains and losses. बाकी एपी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन नहीं, अल्टी पल्टी। व्हाट अल्टी पल्टी? तो बाय जिष्णु लिखा है चिल्ड्रन, तो जिष्णु में क्या लिखेंगे आप? गलत जवाब। रियलाइजेशन में टू जिष्णु लिखा है। गॉट it clear? सुनना नहीं है, देखना है। मैंने यहाँ पे एरो बनाया था ना, तो some people are audio learners, be an audio and a visual learner. एक एक्सरसाइज इसकी कराई थी एक बार, नहीं कराई थी? नहीं कराई थी? चलिए एक्सरसाइज एक कर लेते हैं। चलिए पहले एक्सरसाइज बहुत जरूरी है, साइकोलॉजिकल एक्सरसाइज है। दो चीज बताऊंगा सबको आज, जो मैं बोलूंगा जो मैं करूंगा आपको वैसा ही करना है। रेडी? चलो, touch your head, very good, excellent excellent excellent. Forehead, very good. Nose tip, very good. Ear pinna, very good. Now touch your cheeks. Chin क्यों टच किया? मैंने चीज बोला था।
चिन क्यों टच किया? मैंने चीक्स बोला था। तो कुछ लोगों ने चिन टच कर ली और कुछ ने चीक्स ही टच किए थे। तो जिन्होंने चीक्स टच किए, ऐसा नहीं कि वो इंटेलिजेंट थे, बाकी बेवकूफ़ थे। इंटेलिजेंट तो हर इंसान होता है। धरती पे आ गए तो इंटेलिजेंट तो हो ही गए। इंटेलिजेंट ना होते तो एलियन होते दूसरे प्लेनेट पे, वो सुपर इंटेलिजेंट होते हैं एक्चुअली। मैं इंटेलिजेंट की कैटेगरी की बात कर रहा था। तो जिन्होंने मेरी बात सुन के चीक्स छुए, वो ऑडियो लर्नर्स हैं। उनके कान बड़े तेज हैं। पापा मम्मी बोलते होंगे कान का बहुत महीन है, कुछ भी डिस्कशन होगा इसके कान में बात जरूर चली जाएगी। और जिन लोगों ने चिन छू ली, वो लोग सो कॉल्ड विजुअल लर्नर हैं। वो देख के ज्यादा समझते हैं और सुन के कम। ऐसे बच्चों के पापा मम्मी परेशान होते हैं, बड़ा ढीठ टाइप का है, बोलते रहे उसे कान में बात ही नहीं जाती है। अरे आपका बच्चा विजुअल लर्नर है, कैसे उसके कान में बात जाएगी? उसे कान का छेद छोटा है, कैसे बड़ा करें, चप्पल मार के। समझ में आई बात कि नहीं? तो भाई ये मेरा आपका नहीं है, ये गॉड्स क्रिएशन है, तो इसमें ऐसा कुछ नहीं है। What it, इसीलिए आपके एग्जाम्स थ्योरी भी होते हैं और प्रैक्टिकल हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस भी कराया जाता है। समझे बात को कि नहीं? पक्का? ऐसे तो सिर्फ सीए को हम एग्जाम पास कर रहे हैं, काम खत्म, बट जब तक ऑफिस में काम करना सीखेगा नहीं, एक्सपोजर नहीं लेगा, कैसे इनकम टैक्स का डॉक्यूमेंट हैंडल होता है, कैसे इनकम टैक्स में बातें की जाती हैं वगैरह वगैरह, तो practical exposure is very necessary. Okay, एक दूसरी एक्सरसाइज भी करा देता हूँ तो आपका थोड़ा और साइकोलॉजिकल इंसाइट पता लग जाएगा। सबके पास हाथ है ना, ऐसे मुट्ठी बना लीजिए, ऐसे बना ली सबने? अरे ऐसे नहीं बनानी है, ऐसे बनानी है मुट्ठी। अरे तो मैं कह रहा हूँ हाथ है, ऐसे बना लीजिए। समझ में आ गया? अब कुछ लोगों का लेफ्ट थंब ऊपर होगा और कुछ का राइट थंब ऊपर होगा। समझ में आ गया? जिनका लेफ्ट ऊपर है सर उनके बारे में क्या विचार और राइट वालों के बारे में क्या विचार? दोनों ही अच्छे बच्चे हैं। फिर से करिए, फिर से करिए और देखिए क्या थंब चेंज हुआ। अच्छा, अब जानबूझ के थंब को रिवर्स कर दीजिए, जो नीचे था उसको ऊपर और जो ऊपर था उसको नीचे। बड़ा अजीब लग रहा होगा आपको ना। Now let it be naturally. ठंडी लग रही है? अरे ठंडी लग रही है तो नेचुरली तो वही थंब बार बार ऊपर आएगा। तो जिनका लेफ्ट थंब ऊपर है, गणितज्ञ टाइप के हैं, उनका कैलकुलेटिव ब्रेन ज्यादा स्ट्रांग है, एस्थेटिक सेंस थोड़ा कम है, तो कपड़े पसंद करने मत जाइएगा अकेले, मम्मी को साथ लेके जाइएगा। और जिनका जिनका right thumb, sorry left thumb ऊपर है, sorry right, sorry I made a mistake, right, इनका aesthetic sense towards colour, art, choice, design ये बेटर है। ये नेगोशिएट अच्छा नहीं कर पाएँगे, ये जितना पैसा दुकानदार बोलेगा बेवकूफ की तरह देख चले आएँगे। तो इन बच्चों को पापा के साथ शॉपिंग करने जाना है, पापा would be a good negotiator and mummy has much better aesthetic skills. तो लड़कियों में ये लेफ्ट वाला जो थंब होता है ना, राइट वाला सॉरी, ये ऊपर पाया जाता है। सब में नहीं, सब में नहीं, क्योंकि जनरली फीमेल्स का एस्थेटिक सेंस स्ट्रांग होता है और मेल्स की नेगोशिएशन स्किल स्ट्रांग होती है। जनरली बोल रहा हूं, सबके साथ ऐसा नहीं होता। कितने मेल्स भी ऐसे होते हैं जिनका एस्थेटिक सेंस बड़ा अच्छा होता है, कितनी फीमेल्स भी ऐसी होती हैं जिनकी सोक और गणित बड़ी तेज होती है। ओके, तो फिर से एक बार कर लीजिए। तो लेफ्ट थंब अगर ऊपर आ गया है तो आपका कैलकुलेटिव ब्रेन आपके एस्थेटिक ब्रेन से ज्यादा स्ट्रांग है। समझ आ गया? अब ये ना समझ लो कल सर अब इंजीनियरिंग करेंगे कल से।
क्या ये साइकोलॉजिकल फैक्ट है, these are psychological facts, got it clear? और ऐसा शायद सही प्रूव हुआ होगा जो मैंने बताया आपको, सही है ना एकदम। चलिए मैं पढ़ा लिखा साबित हो गया फिर से। हाँ तो बच्चों फिर से चले आओ इस पे। टू जेस कैपिटल टू जिष्णु लिखा है, तो जिष्णु में क्या लिखेंगे? बाय रियलाइजेशन। जिष्णु में लिखेंगे वैल्यू बच्चों 27। देन बच्चों आपने लिखा था बाय विष्णु, तो विष्णु में क्या लिखेंगे? टू रियलाइजेशन, बिकॉज इसकी एंट्री थी ना Vishnu to realisation, value is 8000। Then people must have written to Jishnu to Vishnu, so we'll write to realization. How much? 15 and 10. समझ में आई बात की नहीं? पक्का? अब सर क्या करना है? आपने बच्चों सेटलमेंट की भी एंट्री की थी, जैसे रिटायरिंग पार्टनर के टाइम पे कैलकुलेशन सिखाया था, all credits one side and all debits on the other side, फिर कर देंगे दोनों को। क्रेडिट ज्यादा है तो पार्टनर विल गेट, डेबिट ज्यादा है तो पार्टनर विल गिव, या सो कॉल्ड पैसा लेके आएगा कंट्रीब्यूट। ये काम तो तब करेंगे जब जर्नल है, आपके सामने साक्षात भगवान बैठे हुए हैं, जिष्णु जी और विष्णु जी, तो आप सो कॉल्ड यहीं पे इनकी पूजा पाठ कर लें। क्रेडिट डेबिट का डिफरेंस निकाल लें। If debit is short credit is more, मतलब पैसे ले जाएँगे, and if debit is more credit is short, मतलब पैसे लाएँगे। रेडी? चलिए, so 60 plus 6 on the credit is 66 children, plus 27 how much? 66 plus 27 is how much? 93 minus 15 is what? खबरदार किसी ने टू बैलेंस कैरेट डाउन लिखा, बिकॉज टुडे इज सेवा समाप्त डे फॉर द फर्म। तो balancing figure is settled in cash and total कितना आ रहा था? 93,000। ऊपर सिंगल लाइन, नीचे double line. People heard this, understood this? Here it is बच्चों, 64 minus 18 is what? 46. Very difficult to understand. समझ में आ गया? समझ में आ गया? तो सिर्फ रियलाइजेशन के लिए चार बातें याद रखिएगा। Transfer of asset on the debit, transfer of liability on the credit, then asset को निपटाया क्रेडिट में, लायबिलिटी को सेटल किया डेबिट। ये चार बातों से रियलाइजेशन बनेगा। तीन चीजें कैचअप करिएगा कैपिटल अकाउंट में क्वेश्चन से। वन इज पार्टनर का कैपिटल अकाउंट, उनका करंट अकाउंट, लोन से कोई मतलब नहीं है, and thereafter accumulated gains और लॉसेस। बाकी अल्टीमेटली अल्टीपल्टी रियलाइजेशन में जो डेबिट होगा कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट, रियलाइजेशन में जो क्रेडिट होगा कैपिटल अकाउंट में डेबिट। ऐसा काम हम वो पीएल अप्रोप्रिएशन से भी तो करते थे ना, to interest on capital, to salary, to commission इधर बाय करते थे, बट वो एंट्रीज अलग लगती, यहाँ तो एक ही एंट्री की दोनों जगह पोस्टिंग है। डन ऑल चिल्ड्रन? सबने कर लिया capital account? Be quick, be quick, be quick.
Next bank account. Sir इसके लिए भी कुछ है? अरे बिल्कुल, मैं हूं तो ट्रिक है ही है। बैंक अकाउंट के लिए बच्चों आपको दो चीजें बस क्वेश्चन से उठानी है। सर ये तो एकदम रिड्यूस होता जा रहा है जैसे सीबीएसई का सिलेबस, सिर्फ दो चीजें उठानी है। मेरे को लग रहा है एक दिन डिसॉल्व हो जाएगा वो भी। पर्ची आएगी बाउल में, पर्ची उठाओ नंबर पाओ, समझ में आ गया। चलिए तो सो कॉल यहाँ पे दो बातें लेनी है। कौन सी बात है सर? सबसे पहले ओपनिंग बैलेंस ले लीजिए एंड पार्टनर का लोन। What? क्योंकि ये रियलाइजेशन में गया नहीं है, डायरेक्ट यहां से पे होगा। तो pick two things from balance sheet, बाकी सब अल्टी पल्टी चलेगा। सर किसका अल्टी पल्टी? रियलाइजेशन और कैपिटल अकाउंट का अल्टी पल्टी। What is opening balance of bank children? Very good, very good, very good. Do we have partners loan on the liability side? Sir आपने असेट क्यों नहीं पूछा? Because asset के लिए तो मैंने बताया ना कि पार्टनर ने लोन लिया है, दिया नहीं है, वो कैपिटल से क्लोज होता है। Then children अल्टी पल्टी स्टार्ट करते हैं। Check out on the debit side of realisation. आपको नजर आ रहा है कहीं पे भी बैंक लिखा हुआ? तो रियलाइजेशन में अगर टू बैंक है बच्चों तो बैंक में क्या लिखेंगे? बाय रियलाइजेशन। टू टाइम्स लिखना पड़ेगा। Don't say sir add कर दें, नंबर सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे, because it is two journal entries which we are posting children. एक तो वन थाउजेंड है एंड एक ten, correct? Sir sequence should be same, उसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो आप ऊपर नीचे कर सकते हो। पहले वन लिख दो, बाद में टेन लिख दो, चलेगा। Then children realisation में क्या आपको बाय बैंक नजर आ रहा है? तो बैंक में क्या लिखोगे? To realisation, but again here no need to show the listing, यहां पे आप डायरेक्ट लिख सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। One lakh twenty five thousand. Don't feel happy, picture अभी बाकी है। सबने अल्टी पल्टी अप्रोच समझ ली? अल्टी पल्टी अप्रोच समझ गए? तो रियलाइजेशन ठीक होना चाहिए, बाकी सब अपने आप ठीक होगा। रियलाइजेशन गलत हो गया टेंशन मत लीजिएगा, कुछ सही हो नहीं पाएगा। ओके, जैसे कहते हैं ना, आपको सही चीज रियलाइज हो गई जीवन में तो आप सही चलेंगे, गलत रियलाइज हुआ तो गलत चलेंगे। चलो कैपिटल अकाउंट में बच्चों क्या क्रेडिट साइड में नजर आ रहा है कहीं पे बाय बैंक नजर आ रहा है? नो। डेबिट साइड में बच्चों टू बैंक, तो यहां क्या लिखेंगे? By Jishnu's capital account, by Vishnu's capital account, 78 and 46.
Total is 135. कभी भी आपका bank account बच्चों बैलेंस शो नहीं करेगा। If it is showing 100% आपका सोल्यूशन गलत है, और अगर टोटल सेम आ गया 99.99% चांसेस अभी भी हैं कि आपका सोल्यूशन गलत है, क्योंकि सेम आने की वजह डबल एंट्री प्रिंसिपल है। आप डेबिट का कुछ क्रेडिट कर दीजिए, क्रेडिट का कुछ डेबिट कर दीजिए, bank account तो टैली तभी कर जाएगा। दो एंट्री छोड़ देंगे तब भी bank account टैली कर ही जाएगा। सही टोटल से टैली करेगा तभी सही माना जाएगा। सो अंडरस्टूड पूरा अकाउंटिंग प्रोसीजर क्या चला? चलिए अपडेट क्विकली क्विकली क्विकली। चलिए तो बच्चों क्लाउड स्टॉर्म एंड रेन वाला क्वेश्चन हमने सॉल्व किया था शायद। इस क्वेश्चन में आपको करंट account की क्लोजिंग की एंट्री करनी है, तो चलिए झटपट यहीं पे कर लेते हैं। रेन का करंट account बच्चों असेट साइड पे है, क्लोज करने के लिए डेबिट बैलेंस को आप क्या करेंगे? क्रेडिट। तो entry would be Rain's capital to Rain's current. Format में करना है, फॉर्मेट में कर लो, यहां करना है यहां कर लो। क्लाउड का करंट account क्रेडिट बैलेंस है children, for closing what to do? It's Cloud's current account debit to Cloud's capital. And Storm का भी सेम हो जाएगा, Storm's current account debit to Storm's capital. Got it clear? इस क्वेश्चन में बाकी एंट्रीज हम कर चुके थे। आप प्रॉफिट लॉस कैलकुलेट करेंगे, इसका सेटलमेंट करेंगे, followed by you will draw up realisation account, capital account and bank account. यहां पे बैलेंस शीट नहीं बनती कभी भी। There is a condition जहां पे PARTNERSHIP फर्म डिसॉल्व होके कोई एक पार्टनर असेट्स और लाइबिलिटीज को टेक ओवर कर ले, वहां पे बैलेंस शीट बनती है। बट वो आपके ट्वेल्थ के सिलेबस के बाहर है, बट हम पढ़ेंगे जरूर क्योंकि वो आपको सीए फाउंडेशन इंटरमीडिएट में और आईपीसीसी में काम आएगा, सॉरी सीयूटी में काम आएगा, तो इसलिए वो पढ़ना बहुत जरूरी है हमारे लिए। डन चलन कर ली एंट्री? एंट्री कर ली सबने? चलिए, सो फॉर्मेट is there, आप कर लीजिएगा फर्दर कंप्लीट। चलो let's start children with certain questions to be practised. Ready everybody? मैं ट्रांजैक्शन के आगे पीछे दाएं बाएं एंट्री लिखूंगा, आप फॉर्मेट में लिखिएगा, ठीक है? चलो ready? Three A, expenses on realisation. Before I start चार बातें क्लियर कर देता हूं। If it is a receipt क्या करेंगे बच्चों? Debit. If it is a payment, credit. Correspondingly realisation credit होगा एंड रियलाइजेशन डेबिट होगा, correct? If partner is a receiver, asset take over कर रहा है तो डेबिट करेंगे, रियलाइजेशन को credit. If partner is a giver, asset के साथ या असेट के बगैर वो लाइबिलिटी टेक ओवर कर रहा है तो पैसे देगा तो क्रेडिट करेंगे और कॉरेस्पॉन्डिंगली डेबिट किसको करेंगे? रियलाइजेशन को। ये चार बातें याद रखिएगा, never you will commit errors. हमने पहले भी लिखा हुआ है इसको, not to worry. हाँ बच्चों चलें आगे, चलिए। Expenses on realisation amounted to 1200 rupees. What could be the journal entry children? Realisation account debit to bank. Put it fast.
B part, quick quick quick. A part everybody did, समझ में आ गया? ये क्वेश्चन पूरा एक्सपेंस वाली एंट्री से डोमिनेटेड है क्योंकि बोर्ड में बहुत ज्यादा आजकल इसको टेस्ट कर रहे हैं। Realization expenses paid by Rahim, is it mentioned who is going to bear it? तो डेफिनेटली ट्रू, कौन झेलेगा? फर्म झेलेगी। तो फर्म का एक्सपेंस है, अभी रहीम दे रहा है, हमको रहीम के ऊपर रहम आएगा और हम इसको बाद में पैसे दे देंगे। टिल then ये कौन है हमारे लिए? कचौड़ी, क्रेडिटर। क्या होगी बच्चों journal entry? Realization account debit.
Realization debit.
नहीं, वेरी गुड वेरी गुड समझ वेरी गुड। ये बहुत टफ कॉन्सेप्ट है एक्सपेंस का, लोग भूल जाते हैं। इसलिए भूल जाते हैं क्योंकि वो डेटर क्रेडिटर की स्टोरी भूल जाते हैं, इलेवेंथ में आउटस्टैंडिंग और प्रीपेड भूल जाते हैं, सिंपल सिंपल पढ़ लेते हैं पास होने के लिए, और ट्वेल्थ में बेचारे पास भी नहीं हो पाते ठीक से। खैर, we are aiming for 190। Realization expenses borne by Arun, a partner. What is written further, children? Personally. Is it going to put any impact on the firm? No. तो ठेंगा क्या करेंगे? और कुछ लोग ने तो इसीलिए नो एंट्री बता दिया, सर आपने वर्कबुक में सी के आगे एक ही लाइन खाली छोड़ी है तो एंट्री तो होगी नहीं, नो एंट्री। बट एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, लिखना पड़ेगा नो एंट्री, तब मार्क्स मिलेंगे आपको। If you leave it blank it would be counted as unattempted या नॉन अटेम्प्टेड, तब मार्क्स नहीं मिलेंगे। जेड वाज एंट्रस्टेड, जिम्मेदारी दी गई है उसको कि बारह सौ रुपए तुमको देंगे और तुम एक्सपेंस झेलोगे। आगे जो लिखा है वो भी हम बाद में ही पढ़ेंगे। तो जेड को रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई that you are going to bear expense. Got it clear? तुम झेलोगे। कौन देगा इसको पैसे? Firm. Entry children, it's realization account debit to Z's capital account. Correct? Correct children? After that it is written actual expenses amounted to 1600. Full stop. याद करिए मैंने फुल स्टॉप पे क्या बताया था, हम फर्दर कोई एंट्री नहीं करेंगे। Had it been written paid by firm somebody else, we could have taken some action. But यहां पे कुछ नहीं लिखा तो हमसे इससे कोई मतलब नहीं है। सबने इतना काम कर लिया बच्चों, पक्का? चलिए ई और एफ कंप्लीट करिए fast. D part, it is realization account debit to M's capital, 1800 children, and then it is said 600 paid by the firm. Here we need to do the entry. क्या होगी entry? M's capital account debit to bank. समझ में आ गया? बी चलिए, M was entrusted with the work of dissolution at a cost of 1800. What is the entry for this?
Realization to M's capital. Okay Samriddhi, I got it. चलो, then children it is said actual expenses amounted to 600. Here the text is totally correct. Paid by partner M. तो Z M जो ऊपर थे वो भी पार्टनर ही थे। तो who was actually supposed to pay children? M. But बेचारे के पास पैसे नहीं थे, तो इसके बिहाफ पे किसने पे कर दिया? तो जब तक आप M से वसूल नहीं लेते, he is a creditor, sorry sorry debtor, और जब तक N को दे नहीं देते, he is a creditor. तो मैंगो डेटर है और नेस्कैफे क्रेडिटर है। गेस द एंट्री क्या होगी बच्चों?
Sir, M's capital account debit to N's capital.
Very good, very good Samriddhi, very good. M's capital to N's capital. Understood? Understood? किसी की कोई क्वेरी है तो प्लीज आप।
Yes sir.
सो चिल्ड्रन, यहाँ पे मैक्सिमम बच्चे गलती करेंगे, और गलती नहीं बोली जाएगी, वो बेसिकली बेवकूफी बोली जाएगी। और ये बेवकूफी आप क्यों करेंगे ये आपको थोड़ी देर में खुद समझ में आ जाएगा। रेडी बच्चों? रेडी? अच्छा मैं हिंट देता हूं, आप गलती इसलिए करेंगे क्योंकि आप रीडिंग ठीक से नहीं करते हैं। क्या नहीं करते ठीक से? रीडिंग। चलो रेडी बच्चों? रेडी चलन? चलिए मैं सबसे पहले सो कॉल्ड सेकंड वाले ट्रांजैक्शन की एंट्री लोगों से पूछूँगा। Stock worth 6000 taken over by partner B. Guess करिए बच्चों एंट्री क्या होगी? Any other answer? I got the answer from the people on the hot seat, B's capital to realization. और कोई कुछ बताना चाहता है? Anybody, anybody, anybody? हाँ तो वो टेकन ओवर और टेकन का एक ही मतलब है, वो सही है, वो सही है। हाँ एनीबडी भाई, एनीबडी और कुछ बताना चाहता है? एक जगह आप गलती कर रहे हैं, एक जगह आप गलती कर रहे हैं। अच्छा चलिए मैं हिंट देता हूं आपको, चलिए I give you a hint. आपने यहाँ पे कुछ गलती की है। सर ये क्या सर, तो कह रहे एंट्री और कर दी
सर फर्म ही बंद हो गया तो उसके स्टॉक,
क्या?
मतलब फर्म हमारा डिसॉल्व हो गया तो उस कंपनी के स्टॉक्स भी तो खत्म हो गए होंगे।
भैया जी उसी की करवा रहे हैं, जब डिसोल्यूशन हुआ उसी की तो ये ट्रांजैक्शन है और उसी की तो एंट्री है।
उसी कंपनी।
बट मैंने बोला ना आपने इसको ठीक से नहीं पढ़ा, इसको ठीक से पढ़िए तो शायद आप कुछ ज्यादा बताएँगे मेरे को। जूम को थोड़ा सा खांसी की दवाई पिलाई उद्धव जी, खड़खड़ कर रहा है। सोचिए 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 सोचिए। अच्छा चलिए एक और हिंट, शायद अब आप सही आंसर दे दें। An asset not appearing in the books, वो 700 में बिक गई। चलो अच्छा इसकी एंट्री बता दो। असेट बिकी है, पैसे आए हैं, असेट बिकी है, रियलाइजेशन टू बैंक कहां से होगी?
It's bank to realisation. चलिए, here I am saying कि आपने कोई गलती नहीं की, it's perfectly all right, but यहाँ पे आपने कुछ मिस किया है, आपने कुछ मिस किया है। सोचिए, this is perfectly all right, transaction था, you told me the entry, no problem. यहाँ पे आपने कुछ मिस किया है, you told me something less. Yes,
B's capital to realize.
ना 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 ना, वो तो बाद की एंट्री है, मैंने बोला ना भूलेंगे, ये तो सही है, ये तो सबका सही है। Very good Uddhav ji, Samriddhi ji, people on the hot seat. But इससे पहले बच्चों हम क्या करेंगे, ट्रांसफर भी तो करेंगे। समझ में आया? ये तो वही बात हुई, मम्मी ने बोला आज जल्दी से होमवर्क कर लेना, शाम को पार्टी में चलना है। तो भैया आपको जल्दी नहीं करना है होमवर्क, बहुत जल्दी करना है, क्योंकि पार्टी में जाने के लिए ड्रेस भी तो खरीदने जानी है। सर पार्टी में जाने ड्रेस खरीदेंगे और क्या, एक बार पहन चुके तो पुरानी हो चुकी है, अब नहीं खरीदनी है। तो पहले आप ट्रांसफर करेंगे। 90% बच्चे गलती करते हैं, ट्रांसफर करना भूल ही जाते हैं। सबसे पहले तो हम ट्रांसफर करेंगे, आप सीधे इस पे चले आए। इसीलिए तो मैंने बोला ना ये सही है। सर इसको आपने क्यों नहीं ट्रांसफर कराया? क्या लिखा है बच्चों? Not appearing, unrecorded asset liability transfer नहीं होता। कौन सा वाला ट्रांसफर होता है? आप इस हिंट को भी नहीं देख पाए। समझ में आया? अगर एट द टॉप लिखा होता what journal entries would you pass for the following transactions on the dissolution of firm, assuming assets and liabilities have already been transferred. काफी क्वेश्चन में ऐसा लिख के आएगा। Their transfer entry is not required. आप सिर्फ फाइनल सेटलमेंट की और रियलाइज की एंट्री करते हैं। But here children at the top, was it mentioned? Was it mentioned? No, no, no. तो जब भी मम्मी बोले शाम को पार्टी में जाना, जल्दी से होमवर्क कर लो, जल्दी से नहीं करना, बहुत जल्दी करना है पार्टी में जाने के लिए, और डेंटिंग पेंटिंग भी तो करनी है। चार दिन से कुछ लोग नहाए नहीं है, नहाना भी है। समझ में आया कि नहीं आया? खाना तो पांच दिन पहले ही छोड़ दिया था पार्टी का सुन के। समझ में आया गलतियां कहाँ पे होती हैं? तो जीनियस लोग इन सब में मात खा जाते हैं। सर पता नहीं क्यों 98 आ गया, सर दो नंबर कहाँ कट गया, इसी बेवकूफी पे कट गया। इसीलिए कहते हैं रिमेम्बरेंस, याद बहुत रखना पड़ेगा। आंसर तो आप निकाल लेंगे, बट ये छोटी छोटी गलतियों में निपट जाएंगे आप। इसीलिए मैं इन सब चीजों पे ज्यादा फोकस करता हूं। समझे कि नहीं समझे? पक्का? चलिए बाकी तो हो ही जाएगा। बैंक लोन चिल्ड्रन पे कर दिया, सबसे पहले तो ट्रांसफर एंट्री आप करेंगे, ओडी को ट्रांसफर करते हैं, लोन को कर सकते हैं। क्या होगी एंट्री? क्या होगी बैंक लोन की ट्रांसफर एंट्री? लायबिलिटी है, yes, bank loan to realisation. And what's the payment entry for this children? Realisation to bank. Very good, very good, very good. So understood कहां पे गलतियां हो रही हैं? Partner A agrees to pay creditor. What's the transfer entry first and foremost children?
क्रेडिटर को पहले ट्रांसफर करेंगे ना। Very good, creditors to realisation. फिर ए ने टेक ओवर कर लिया, what's the entry for this children? A's capital debit होगा? No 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 no, he is a giver, ये पैसे दे। Yes, very good. Realisation to A's capital. ब्रह्मास्त्र याद रखिए बच्चों, आपको ज्यादा याद रखने की जरूरत नहीं है। टोटल दो कौड़ी की दलिद्दर एंट्री है सारी की सारी। रिसिप्ट है कैश और बैंक डेबिट, पेमेंट है तो क्रेडिट। पार्टनर रिसीवर है तो डेबिट, कल को पे करेगा लाइबिलिटी, गिवर है तो credit. On the other side what will put? Realisation. Simple सा दो लाइन का कॉन्सेप्ट है पूरे चैप्टर का। एक्यूमुलेटेड गेन लॉस सब कुछ क्लोज होना है जैसे पहले बताया हुआ है। प्रॉफिट ऑन रियलाइजेशन ये तो सब लोग कर लेंगे entry. What's the entry children? Realisation account debit to A's capital to B's capital. Very good very good very good. Divide करेंगे तो बच्चों टेन और एट आएगा। चलिए ग्रेट, समझ गए भाई सब लोग?
Yes sir.
ये बात याद रखिएगा, अगर लिखा है at the top after transfer of assets and liabilities तो ट्रांसफर एंट्री नहीं करनी। गॉट इट क्लियर? तो many times we get experiences to check the copies of the students, बेचारे ये सब एंट्रीज लिखी होती है उन्होंने, एकदम सही लिखी होती हैं। तो जो बच्चा भाई इस एंट्री को लिख सकता है उसको इसको लिखने में क्या प्रॉब्लम आएगी? तो यहाँ पे ही बस टीचर की इंपॉर्टेंस है चिल्ड्रन, बाकी तो आप खुद कर ही लोगे, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। समझ में आया? आइंस्टीन बोलता था ना, success is 99% perspiration, 1% inspiration from experience. ये मैंने ऐड किया फ्रॉम एक्सपीरियंस, वो इंस्पिरेशन बोल के मर गए थे। बाकी मेरे कान में बोल के थे ऐड कर दीजिएगा थोड़ा सा। मैंने कहा ठीक, तुम निकलो, मैं संभाल लूँगा, परेशान ना हो। चलें आगे, चले आगे, चलिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स। सर ये फोर था, सिक्स आ गया, वेयर गॉन फाइव? फाइव से थोड़ा लड़ाई झगड़ा हो गया था, उसको थोड़ा मैंने ज्यादा मार पीट दिया था, तो वो हॉस्पिटल में जमा हो गया, मतलब एडमिट हो गया। फिर बाद में जब आया तो पहले सिक्स आ गया था। चलिए तो let's start children, let's start. Unrecorded asset realises thirteen hundred, journal entry बताइए। बैंक टू रियलाइजेशन, इसको ट्रांसफर थोड़ा करना है। डिसोल्यूशन एक्सपेंस सात सौ रुपए है बच्चों। Entry realisation to bank, very good very good very good. Third में देखिए मजा क्या है, creditors said what children, already transferred. यहाँ पे आपको ट्रांसफर करना है सर, अगर बाई चांस हमने कर दिया तो टीचर थोड़ा सा हंस लेगा बस कॉपी देख के कि आपने एक्स्ट्रा एंट्री पास की हुई है, कोई जरूरत नहीं है।
No sir.
What will be the entry for its payment children?
Realization to bank.
Very good very good very good stock already transferred तो यहाँ ऊपर नहीं लिखा था तो जिन ट्रांजैक्शन नीडेड था वहाँ लिख दिया गया। What it clear तो इधर लास्ट ईयर और इस ईयर में, इस ईयर में बेसिकली DISSOLUTION का बड़ा क्वेश्चन आया था, जैसे पहले आपने किया। नहीं तो ऐसे क्वेश्चंस बहुत आते हैं एग्ज़ाम में। गॉट it clear जहाँ पे आपको फोर फाइव ट्रांजैक्शन दे देंगे और ये क्वेश्चन फोर मार्क्स में भी आता है थ्री में भी आता है सिक्स में भी आता है। Then children stock already transfer to realisation M ने टेक ओवर कर लिया। What's the entry
M's capital to realization.
excellent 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 others those are connected online वो भी कुछ बोले, वो तो एकदम भीगी बिल्ली की तरह चुप है। प्रॉफिट ऑन रियलाइजेशन सिद्धि जी क्या एंट्री होगी? चलिए so
Sir, realization to M's capital to N's capital.
very good very good very good दो चार कुछ गोटी काटो तभी आंसर देते हैं। Six thousand realisation seven and five is twelve it's thirty five and twenty five children
Yes sir.
चलिए।
Yes, sir.
Difficult be quick be quick चलो। Then children we have various adjustments on DISSOLUTION ये छोटे मोटे टॉपिक्स हैं, इनको पढ़ना बड़ा ज़रूरी है। तो पहला टॉपिक है children treatment of bill dishonour and debtor declared insolvent ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा। फर्म का एक डेटर था जिसके ऊपर आपने बिल ड्रॉ किया था। बैलेंस शीट में बच्चों टेन थाउज़ेंड रुपी का बिल रिसीवेबल था। सो कॉल्ड आपको इस डेटर से बिल रिसीवेबल का पैसा लेना था। फर्म DISSOLUTION की स्टेज पे थी और उससे पहले, DISSOLUTION के काफ़ी पहले, we got the bill discounted from the bank. I repeat children, we got the bill discounted from the bank. तो जब हमने बिल को बैंक से डिस्काउंट कराया होगा, एंट्री की होगी bank account debit discount on bills account debit to bill receivable. से टेन थाउज़ेंड का बिल था, bank paid us ninety five hundred. So children after discounting क्या ये बिल रिसीवेबल जैसा कुछ रहेगा हमारी बुक्स में? Not at all. और ये डिस्काउंटिंग हुई थी ऑन टेंथ ऑफ जनवरी 23 को। कोर्ट ने ऑर्डर दिया फर्म के DISSOLUTION का ऑन फिफ्टींथ ऑफ मार्च 23। कब ऑर्डर दिया? फिफ्टींथ मार्च 23। एंड इस बिल का पेमेंट हमने बैंक से बोला कि आप ड्यू डेट पे जाके ले लीजिएगा, and due date was children thirtieth March 23। चीजों को लिंक करना स्टार्ट करिए। What is the due date children? 15 March. We got it discounted on 10th January. Got it clear? Sorry sorry I made a mistake, sorry children. Firm का DISSOLUTION हुआ फिफ्टींथ मार्च को और हमने बिल को डिस्काउंट कब कराया? टेंथ जनवरी को। और बिल की ड्यू डेट क्या थी बच्चों?
Thirtieth March. Now bank also knows कि इनकी फर्म फिफ्टीन मार्च को तो बंद हो गई। अगर हम थर्टीएथ मार्च तक का वेट करते हैं और इस डेटर ने ड्रॉर सॉरी ड्रॉई ने पैसे नहीं दिए तो हम तो किधर के भी नहीं होंगे। ना हमको यहाँ से पैसा मिलेगा और फर्म तो ऑलरेडी डिसॉल्व हो चुकी है। तो what bank would do bank तुरंत झटपट फर्म के पास आएगा और फर्म से कहेगा, प्लीज़ मेरा पैसा मेरे को वापस कर दे। I repeat children bank firm से बोलेगा कि मेरा पैसा मेरे को वापस कर दिया जाए। तो फर्म कहेगी, ठीक है, आपका पैसा आपको वापस दे देते हैं not to worry हम एंट्री पास करेंगे सो कॉल्ड बैंक को पेमेंट करने की realisation account debit to bank पूरा का पूरा दस हज़ार रुपए बैंक हमसे वसूल के ले जाएगा। Now we'll go to the debtor saying भाई देखो हमारी हालत खराब है, हम डिसॉल्व हो चुके हैं। तुमने जो पैसे थर्टी मार्च को देने थे, हमने वो बिल बैंक से डिस्काउंट तो कराया था but bank is not willing to come to you and take the money तो बैंक हमसे इस बिल का पैसा पूरा ले जा चुका है, जो हमने डिस्काउंट कराया था। Now it is your responsibility कि जो तुम्हारा पैसा यहाँ पे ड्यू है, वो तुम हमको आज फिफ्टींथ मार्च को दे दो। गरीबी ऊपर से आटा गीला, हम डिसॉल्व हुए, ये इंसॉल्वेंट हो गया। हम डिसॉल्व हुए, ये इंसॉल्वेंट हो गया। वही हाल हुआ, भंडारे में गए, खाना खाने, अंदर गए तो खाना नहीं, बाहर गए तो चप्पल चोरी हो गई। समझ में आया कि नहीं आया? तो सर क्या करें, भंडारे में जब जाए तो चप्पल को बैग के अंदर लेके रख लें, इंडिया है। तो सो कॉल्ड अब हम इस डेटर से पैसा लेंगे, money will come in, it will be treated like an income. और ये कह रहा है भाई मैं तीन हज़ार रुपए से ज़्यादा नहीं दे पाऊँगा। तो नेट हमारे पास कितने पैसे आ गए बच्चों? थ्री। और बैंक को कितना दिया? टेन थाउज़ेंड। अगर आप ये दो एंट्रीज नहीं करना चाहते तो आप एक नेट इफ़ेक्ट एंट्री कर लें। बैंक को फाइनली आपकी पॉकेट से आपको कितने पैसे देने पड़ेंगे? Seven. Ten you received and three you paid. तो नेट आपकी जेब में कितना आया बच्चों? सॉरी, कितना आपकी जेब से गया? सेवन। तो आप एक एंट्री करना चाहें तो भी उतने मार्क्स मिलेंगे, आप दोनों करना चाहें तो भी उतने मार्क्स मिलेंगे। स्वाद अनुसार जो आपको अच्छा लगे आप कर सकते हैं। गॉट it clear? तो फिर से सुन लीजिए, फिर से बोल रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट ट्रीटमेंट है बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट। क्यों? क्वेश्चन कुछ नहीं लिख के देगा, how much you paid to the bank and how much you recovered. Question आपको गोलमोल बातें करेगा। क्वेश्चन कहेगा a bill worth rupees ten thousand was earlier discounted, was earlier discounted and dishonoured. इससे क्लैरिफिकेशन हो गया कि बैंक पूरा पैसा वसूलेगा आपसे आके, बैंक पूरा पैसा वसूलेगा। और उसके बाद क्वेश्चन में लिख के आएगा the debtor paid thirty पैसे इन अ रुपी। तो अब इसका मतलब है कि टेन थाउज़ेंड का आप कितना उससे वसूलेंगे? थर्टी। और बैंक वाले जब इससे पैसा मांगने गए, ये कह रहा है सॉरी मेरे पास पैसा ऐसा नहीं है, तो बिल गॉट Dishonoured. तो बैंक आपकी गर्दन पकड़ के आपसे तो पूरे वसूल लेगा पैसे। तो आपको यहाँ पे दो चीजें याद रखनी है, एक बैंक को पूरा पेमेंट करना पड़ेगा, दूसरा जो क्वेश्चन में लिखा होगा वो आप उस डेटर से वसूल लेंगे। गॉट it? तो इधर do two separate entries और do one so called net effect entry. बात समझ में आ गई? So my example says the same thing here. For amount realised from debtor, जितना वो हमको दे पाया 2400, और बैंक को हमने पूरे पैसे देने हैं 4000, तो हमारी पॉकेट से बच्चों कितने पैसे गए? 4000, और पॉकेट में आए कितने? 24, तो नेट कितने गए बच्चों? So paid to the bank will be the amount of this bill and receive from debtors whatsoever is the recovery. तो जो डेटर से वसूल पाए वो रिकवरी, और बैंक को पे कितना करना है? बिल का पूरा अमाउंट। ये कहीं नहीं लिख के आएगा whole money was paid to the bank, सिर्फ इतना लिख के आएगा bill worth 4000 was dishonoured and the drawee paid 60 पैसे इन अ रुपी, फुल स्टॉप। बस ये दो सेंटेंस हैं। तो bill which was discounted dishonoured, इसका मतलब आप बैंक से पैसा ले चुके हो पहले, तो आज भाई बैंक को पूरा देना पड़ेगा। ड्रॉई 60% दे पा रहा है तो 2400। तो लैंग्वेज कुछ और है और जर्नल एंट्री कुछ और है, तो इसलिए मैंने इन ट्रीटमेंट्स को यहाँ पे अलग से लिखा हुआ है। Please quote this what I have quoted in red ink. So entry for payment is to be pass children even if the question is silent. आपको वॉलेंट होने की जरूरत नहीं है। सब लोग समझ गए इस बात को? पक्का? चलिए question number 5 is in front of you children. Question number 5 is in front of you. सबको नजर आ रहा है? सबको नजर आ रहा है? एक ट्रीटमेंट आपको और बता दूं, फिर मैं 5 पे आता हूं बच्चों। एक ट्रीटमेंट बस और सुन लीजिए आप, then I come to question number 5। चलें, डेटर्स पे एक प्रिकॉशन याद रखिएगा। आपको यहाँ पे डेटर्स में प्रोविजन कितना नजर आ रहा है? 4000। It won't be transferred at 116। Debtors को आप असेट की तरह ट्रांसफर करेंगे and provision would be transferred like a liability. मैंने यहाँ पे लिखा भी है PFDD, creditors bills payable to realisation. Okay, गलती मत करिएगा। बैंक ओडी और बैंक लोन में याद रखिएगा, बैंक लोन का ट्रीटमेंट एकदम क्रेडिटर्स की तरह है, एकदम क्रेडिटर्स। ओडी को जब आप बैंक अकाउंट बनाओगे उसी में बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन लिख दोगे, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन। ये दो बातें याद रखिएगा, ठीक है। चलिए वापस आइए। Question number 5 is visible well to all.
मिल गया question number five. At the top it says what? Pass necessary journal entries in the following cases, assuming that the firm is under dissolution. और आगे क्या लिखा हुआ है? Assets and liabilities have already, sorry, were already transferred to realization. तो अब आपको कोई ट्रांसफर एंट्री करने की जरूरत नहीं है। बात समझ में आ गई? नहीं आई? पक्का कर लेंगे? चलिए स्टार्ट विद द क्वेश्चन। मैं सेकंड वाला आपके साथ सॉल्व करूंगा। बिल रिसीवेबल टेन थाउजेंड रवि के ऊपर ड्रॉ किया and now it is children bank से डिस्काउंट हो गया। और क्या हो गया बाद में? और रवि से कितने पैसे मिले सर? मतलब nine thousand nine hundred ninety nine rupee twenty पैसे नहीं दिया तो हम कहेंगे तुम एट्टी पैसा भी ले जाओ, एट्टी परसेंट दिया है। कहीं पे लिखा है कि आपने बैंक को पेमेंट किया बच्चों? कहीं पे लिखा है? बाय डिफॉल्ट है, बाय डिफॉल्ट, बाय डिफॉल्ट। अगर आपने बैंक को किसी का बिल दिया और वो पर्सन बैंक को पैसे नहीं दे पाता तो आपकी जिम्मेदारी तब तक रिलीफ, अ, रिजॉल्व नहीं होगी जब तक बैंक को उसके पैसे मिल नहीं जाते, as per the laws of the country. समझ में आ गया? और अगर आप भागते हैं आईपीसी के तहत आपके ऊपर केस हो जाएगा। Got it clear? Indian contract act के तहत आप यहाँ पे श्योरिटी का काम कर रहे थे कि हम श्योरिटी दे रहे हैं कि अगर वो पैसा नहीं देगा तो हम आपको वापस देंगे पैसा। चलिए, तो what is the entry for payment to the bank children? Very good, excellent. कोई ये तो नहीं बोलना चाहता sir realisation to bill receivable लिख लीजिए, सब कुछ क्लोज हो चुका है। Value would be how much? Ten thousand. And Ravi ji से हमको कितना मिला बच्चों? एट्टी परसेंट is eight thousand. पैसा लेने की एंट्री क्या होगी?
Bank.
Very good, very good, bank to realisation. एकदम सिंपल, एकदम सिंपल। रिसिप्ट है, रिसीवर है तो डेबिट पार्टनर या बैंक कैश, क्रेडिट में realisation. Money is going out या पार्टनर गिवर है तो उनको डेबिट, अ, क्रेडिट कर दोगे और रियलाइजेशन डेबिट। चार लाइन में पूरा चैप्टर सिमट गया है। ओके, बाकी कर लेंगे चलन फाइव। चलिए start fast. A bill for rupees five thousand is received from municipal committee. ये पता है कौन सी म्युनिसिपल कमेटी है? The development authority of the city. ये सरकार को पैसे देने हैं आपको। And the same was paid. Entry will be children realisation to cash और bank. Bill receivable discounted with the bank. Bank तो पूरा पैसा ले ही लेगा अपना, तो एक तो आप एंट्री कर लीजिए realisation to bank. And then it is said Dishonoured to acceptor was declared as insolvent. ये कोई पैसा नहीं दे पाया because लिखा नहीं है, तो हम दूसरी कोई भी एंट्री पास नहीं करेंगे। फर्म के पास पेटेंट थे और उसको राइट ऑफ कर दिया गया था। वाई ने अग्री किया टेक ओवर करने के लिए, easy. Y's capital to realisation and asset taken over की एंट्री आप करेंगे children, it is X's capital, Y's capital, Z's capital to realisation. Fifty four thousand.
Three four five six. Fifty four को डिवाइड करेंगे तो twenty seven, eighteen and nine. Everybody understood children? समझ में आ गया? कोई queries? So children all the entries well understood? चलिए तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा settlement of asset, sorry liability by exchange of asset. एकदम सिंपल टॉपिक है, कुछ होमवर्क मार्क कर लीजिए बच्चों। टीएसजी वाले सेट से question number one dash twenty, only journal entries are required, nothing else. Only journal entries, nothing else. One dash twenty, one dash twenty, one से लेकर टिल सेवनटीन तक तो जर्नल बोल ही रहा है क्वेश्चन। एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी में it requires realisation account, but आप जर्नल एंट्री बनाएँगे। हो जाएगा चलो पक्का? चलिए दैट्स ऑल फॉर टुडे।